हेलो, गुड मॉर्निंग, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं आज के मुख्य 25 बड़ी खबरों को। झारखंड में एक पेड़ लगाने पर 5 यूनिट बिजली फ्री व सोलर पावर प्लांट को लेकर क्या बोले सीएम हेमंत सोरेन। झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन ने सोमवार को ऊर्जा विभाग की समीक्षा बैठक की। इस दौरान उन्होंने एक पेड़ लगाने पर 5 यूनिट बिजली फ्री देने की योजना का प्रचार प्रसार करने का निर्देश दिया है ताकि लोग इसका लाभ ले सके। उन्होंने अफसरों से कहा कि बिजली बिल से जुड़े मामलों के निपटारे के लिए ज्यादा संख्या में सर्टिफिकेट अफसर रखे। झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन ने ऊर्जा विभाग की समीक्षा बैठक की। इस दौरान उन्होंने वरीय अधिकारियों को निर्देश दिया है कि राज्य के सभी जिलों के डीसी को एक ही जगह पर 60 से 100 एकड़ जमीन उपलब्ध कराई जाए ताकि 20 मेगावाट का सोलर पावर प्लांट आसानी से लगाया जा सके। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि राज्य सरकार द्वारा एक पेड़ लगाने पर 5 यूनिट बिजली निःशुल्क देने की योजना है। ऐसे में इस योजना का व्यापक स्तर पर प्रचार प्रसार सुनिश्चित करें ताकि लोग जागरूक हो सके, इस योजना का लाभ उठा सके। मुख्यमंत्री आज मंगलवार को परिसंपत्तियों का करेंगे वितरण। गोड्डा जिले के आदिवासी बहुल प्रखंड बोआरीजोर प्रखंड के लोहा तांबा क्षेत्र में मंगलवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन स्थानीय आदिवासी लोगों के बीच परिसंपत्तियों का वितरण करेंगे। कार्यक्रम के लिए यहां के फुटबॉल मैदान को उनके आगमन को लेकर सुसज्जित किया जा रहा है। मुख्यमंत्री संथाल परगना के साहेबगंज एवं गोड्डा जिले के अपने विधानसभा क्षेत्र को कई सौगात देंगे। 1932 के खतियान के आधार पर स्थानीय लोगों को परिभाषित करने की घोषणा के बाद उनका यह दौरा काफी उत्साहपूर्ण रहने की उम्मीद जताई जा रही है। रांची प्रशासन ने दुर्गा पूजा समितियों के लिए जारी किए दिशा निर्देश, इन बातों का रखना होगा ख्याल। रांची में इस बार दुर्गा पूजा को लेकर उत्साह है। भक्त माता रानी के आगमन को लेकर विशेष रूप से तैयारी में जुटे हैं। भक्त पूजा पंडाल के साथ भव्य प्रतिमाएं तैयार की जा रही है। उधर रांची प्रशासन की जिम्मेदारियां भी इस वर्ष पूजा को लेकर ज्यादा बढ़ गई है, क्योंकि इस वर्ष पूजा में श्रद्धालुओं की भीड़ काफी उमड़ने वाली है। इसे देखते हुए विशेष गाइडलाइन जारी किए गए हैं, जिसमें खास तौर पर जो है पंडालों के अंदर फायर सेफ्टी इक्विपमेंट लगाने के निर्देश दिए गए हैं। साथ ही सुरक्षा के मद्देनजर और भी जो है एसओपी बनाए गए हैं। पूजा समितियों के लिए गाइडलाइन, पंडालों में फायर सेफ्टी इक्विपमेंट हो, साथ ही फायर ब्रिगेड से एनओसी लेना भी अनिवार्य। बिजली के तारों के नीचे पंडाल ना हो, बिजली विभाग से भी एनओसी लें। एंट्री एग्जिट गेट अलग अलग हो, इसके साथ ही महिला और पुरुष के गेट अलग अलग होना चाहिए। पूजा पंडाल के अपने वॉलंटियर भी हो ताकि पुलिस को उनका सहयोग मिल सके। भीड़ ज्यादा होने पर नियंत्रित और व्यवस्थित किया जा सके। सीसीटीवी कैमरा पूजा पंडाल में इंस्टॉल किया जाए। वही ध्वनि विस्तारक यंत्र का नियमानुसार इस्तेमाल हो। किसी भी तरह के आपत्तिजनक गाना ना बजाया जाए। वही पंडाल के आगे पीछे लाइट की प्रॉपर व्यवस्था हो। पूजा पंडालों में छेड़खानी की समस्या ज्यादा होती है, इसे देखते हुए सादे लिबास में पुलिस बलों की प्रतिनियुक्ति की जाएगी।
बड़ी कामयाबी, पुलिस ने सात साइबर अपराधियों को किया गिरफ्तार, 20 मोबाइल, 35 सिम कार्ड, पचास हजार नकद और दो वाहन किया बरामद। बड़ी खबर देवघर से, जहां साइबर थाना की पुलिस ने जिले के दो अलग अलग थाना क्षेत्र सारठ की सुखजोरा और देवघर के कुंडा थाना क्षेत्र से सात साइबर ठगों को गिरफ्तार कर लिया है। पकड़े गए साइबर ठगों के पास से पुलिस ने बीस मोबाइल, पचास हजार नकद, पैंतीस सिम कार्ड, एक टू व्हीलर और एक फोर व्हीलर जब्त कर लिया है। मामले की जानकारी देते हुए साइबर डीएसपी सुमित प्रसाद ने बताया है कि पकड़े गए सभी साइबर ठग ऑनलाइन बिजली बिल जमा कराने के नाम पर लोगों को झांसे में लेते हैं और उन्हें अपनी ठगी का शिकार बना लेते हैं। पकड़े गए सात साइबर ठगों में तीन हिस्ट्री सीटर बताए जा रहे हैं। उनके खिलाफ फरीदाबाद समेत अन्य राज्य के थाने में मामला दर्ज है। साइबर डीएसपी सुमित प्रसाद ने लोगों से अपील करते हुए कहा है कि इनसे बचने का मात्र एक उपाय है कि वैसे ठगों के झांसे में ना आएं और मोबाइल पर किसी को भी अपना ओटीपी और अपना सीक्रेट नंबर साझा ना करें। खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान को स्थानीयता का आधार बनाना बेबुनियाद, मधु कोड़ा ने सीएम को पत्र के जरिए भेजा सुझाव। पूर्व सीएम मधु कोड़ा उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नीति पर विरोध जता चुके हैं। पूर्व सीएम ने मुख्यमंत्री से मुलाकात के लिए समय मांगी थी, लेकिन समय नहीं मिला। इसके बाद मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर स्थानीय नीति पर अपना सुझाव दिया है। उन्होंने पत्र के माध्यम से कहा है कि स्थानीय नीति सिर्फ खतियान आधारित होना चाहिए। उन्होंने पत्र में यह भी जिक्र किया है कि मुलाकात के लिए समय मांगा, लेकिन आपकी जो है व्यस्तता की वजह से समय नहीं मिला, इसके लिए पत्र लिख रहा हूं। उन्होंने कहा है कि इस प्रस्ताव में वर्णित स्थानीयता का आधार उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान माना गया है। इससे कोल्हान प्रमंडल के सभी जिलों में रहने वाले लोग इस परिधि से बाहर हो जाएंगे। कोल्हान प्रमंडल के लोगों के पास सर्वे सेटलमेंट उन्नीस सौ चौंतीस, उन्नीस सौ अंठावन, उन्नीस सौ चौंसठ, पैंसठ और उन्नीस सौ सत्तर बहत्तर आदि का जमीन पट्टा और खतियान धारक है। इसे जो है पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम और सरायकेला के लाखों लोग स्थानीयता से मिलने वाले लाभ से वंचित हो जाएंगे। मधु कोड़ा ने अपने पत्र में हेमंत सोरेन से उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नीति की जगह केवल खतियान आधारित स्थानीयता को दर्ज किए जाने की मांग की है। राज्यपाल रमेश बैस ने झारखंड प्रशासनिक सेवा के प्रशिक्षु अधिकारियों को दिया विकास का ये मंत्र। झारखंड के राज्यपाल रमेश बैस ने कहा है कि सभी को सेवा भाव से प्रतिबद्धता के साथ कार्य करना चाहिए। सेवा काल में जन कल्याण को प्राथमिकता दें, इसके लिए अधिक समय भी कार्य करना पड़े तो उससे पीछे नहीं हटे। अपने दायित्वों के निर्वहन के प्रति सदा तत्पर एवं समर्पित रहें। झारखंड प्रदेश मेरा है, इस अपनत्व के भाव से झारखंड की प्रगति के लिए अपने दायित्वों का सदा निर्वहन करें। उन्होंने कहा कि जनता अच्छे कार्य करने वाले पदाधिकारियों का सदैव स्मरण करती है, उनका नाम लेती है। राज्यपाल सोमवार को राजभवन में झारखंड प्रशासनिक सेवा के प्रशिक्षु अधिकारियों से संवाद कर रहे थे।
नक्सली संगठन जेजेएमपी के चार समर्थक लातेहार में गिरफ्तार, पप्पू लोहरा समेत सत्रह पर नामजद एफआईआर। लातेहार के सदर थाना क्षेत्र स्थित पेसरार पंचायत के केदली जंगल में रविवार को पुलिस और उग्रवादी संगठन जेजेएमपी के साथ हुए मुठभेड़ के बाद चलाए गए सर्च ऑपरेशन में पुलिस ने जेजेएमपी के चार समर्थकों को गिरफ्तार किया है। वहीं मुठभेड़ में शामिल जेजेएमपी के सुप्रीमो समेत सत्रह लोगों पर नामजद प्राथमिकी दर्ज की गई है। सदर थाना प्रभारी अमित कुमार गुप्ता ने बताया कि चारों समर्थक मुठभेड़ स्थल के पास उग्रवादी संगठन को मदद कर रहे थे। गिरफ्तार समर्थकों में गुमानी लोहरा, संजय गुप्ता, आमून उरांव और सुनील उरांव शामिल हैं। गिरफ्तार चारों माओवादी समर्थकों को पुलिस ने जेल भेज दिया है। मालूम हो कि रविवार को लातेहार के केदली जंगल में पुलिस और माओवादी संगठन जेजेएमपी के साथ मुठभेड़ हुई थी। इस मुठभेड़ में पुलिस को भारी पड़ता देख माओवादी जंगल छोड़ भाग खड़े हुए थे। मुठभेड़ के दौरान पुलिस ने एक राइफल सहित 400 से अधिक गोली बरामद किया था। इसके बाद सुरक्षा बलों ने सर्च ऑपरेशन तेज कर दी थी। इसी अभियान के तहत सोमवार को पुलिस ने जेजेएमपी के चार समर्थकों को गिरफ्तार किया। वहीं जेजेएमपी सुप्रीमो पप्पू लोहरा समेत सत्रह के खिलाफ नामजद प्राथमिकी दर्ज की गई है। 2024 तक इकसठ लाख घरों में नल से पेयजल व सहिया के मानदेय पर क्या बोले सीएम हेमंत सोरेन। सीएम हेमंत सोरेन ने कहा कि झारखंड में जल जीवन मिशन के तहत वर्ष 2024 तक इकसठ लाख घरों में नल के माध्यम से पेयजल आपूर्ति सुनिश्चित करना है। पेयजल एवं स्वच्छता विभाग की ओर से उन्हें बताया गया है कि अब तक 14 लाख घरों में नल के माध्यम से पेयजल आपूर्ति हो रही है। 9 लाख घरों में नल का कनेक्शन देने की योजना को स्वीकृति देने की प्रक्रिया अंतिम चरण में है। हर घर जल योजना को ग्राम सभा द्वारा पंद्रह दिनों में सर्टिफिकेशन प्रक्रिया पूरी करने के निर्देश दिए गए हैं। वहीं जल सहिया को मानदेय देने के लिए जल जीवन मिशन और पंचायती राज व्यवस्था से राशि उपलब्ध कराने की प्रक्रिया लगभग पूरी हो चुकी है। जल सहिया को समय पर मानदेय मिले, इसके लिए सभी डीसी को आवश्यक निर्देश दिए गए। जैक मैट्रिक व इंटर परीक्षा में प्रश्नों का बदलेगा पैटर्न। मैट्रिक और इंटर परीक्षा 2023 में प्रश्न पत्र के पैटर्न में बदलाव होगा। तैयारी पूरी है। परीक्षा तो वर्ष 2022 की तरह दो टर्म में ली जाएगी, पर प्रश्न का पैटर्न अलग रहेगा। 40 अंक की परीक्षा में 30 अंक के प्रश्न एक एक अंक के रहेंगे। इनमें 20 अंक के प्रश्न बहुविकल्पीय होंगे। इसके अलावा परीक्षार्थियों को पाँच प्रश्नों का उत्तर एक एक शब्द में तो पाँच प्रश्न का उत्तर एक एक पंक्ति में देना होगा। ये प्रश्न भी एक एक अंक के होंगे। एक अंक के कुल प्रश्नों की संख्या भी तीस होगी। इसके अलावा तीन प्रश्न ढाई ढाई अंक के होंगे। इनमें से किसी दो प्रश्न का जवाब परीक्षार्थियों को देना होगा। इसके अलावा एक प्रश्न पांच अंक का होगा। पांच अंक के प्रश्न के लिए भी परीक्षार्थियों को दो विकल्प दिए जाएंगे। ढाई अंक के प्रश्न का जवाब पांच पंक्ति में देना होगा। दोनों टर्म की परीक्षा का प्रारूप एक समान होगा। दोनों टर्म मिलाकर अस्सी अंक की परीक्षा होगी। बीस अंक का आंतरिक मूल्यांकन होगा।
गुरु नानक अस्पताल में मंत्री बन्ना गुप्ता ने हजारीबाग बस हादसे में घायल सिख श्रद्धालुओं से मिलकर जाना उनका हालचाल। हजारीबाग में बस हादसे में घायल सिख श्रद्धालुओं से मिलने राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता गुरु नानक अस्पताल पहुंचे। बन्ना गुप्ता ने घायलों से मुलाकात कर उनका हालचाल लिया, उनके परिजनों से बात की। वहीं घायलों का इलाज कर रहे डॉक्टरों से भी मुलाकात कर इलाज की जानकारी ली और बेहतर इलाज का दिशा निर्देश दिया। गौरतलब है कि शनिवार को हजारीबाग जिले के टाटीझरिया में पुल से बस नीचे गिरने की वजह से जहां आठ श्रद्धालुओं की मौत हो गई थी, वहीं दो दर्जन से अधिक श्रद्धालु घायल हैं, जिनका विभिन्न अस्पतालों में इलाज चल रहा है। इनमें से कुछ का इलाज रांची के गुरु नानक अस्पताल में चल रहा है। झारखंड कांग्रेस प्रभारी अविनाश पांडे आज 20 सितंबर को आएंगे रांची, प्रदेश प्रतिनिधि सम्मेलन को करेंगे संबोधित। झारखंड के प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे रांची के मोराबादी स्थित संगम गार्डन में आज 20 सितंबर को नवनियुक्त प्रदेश प्रतिनिधियों के सम्मेलन को संबोधित करेंगे। इसके लिए वे आज मंगलवार को इंडिगो की फ्लाइट से दोपहर 12 बजे रांची के बिरसा मुंडा हवाई अड्डे पर पहुंचेंगे। राज्य के सभी प्रखंडों से नवनियुक्त प्रदेश प्रतिनिधियों का रजिस्ट्रेशन के बाद प्रदेश प्रतिनिधि सम्मेलन का शुभारंभ किया जाएगा। इस सम्मेलन में प्रदेश कांग्रेस प्रभारी के साथ प्रदेश निर्वाचन पदाधिकारी प्रकाश जोशी एवं अखिल भारतीय असंगठित कामगार कांग्रेस के चेयरमैन और भारत जोड़ो यात्रा कार्यक्रम के राज्य प्रभारी उदित राज भी उपस्थित रहेंगे। यह जानकारी झारखंड प्रदेश कांग्रेस प्रवक्ता राजीव रंजन प्रसाद ने दी। स्थानीय नीति की मंजूरी मिलते ही बीजेपी हो गई बेरोजगार। जगरनाथ महतो। झारखंड में पिछले दिनों हुई कैबिनेट की बैठक में 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति और ओबीसी आरक्षण 27% देने की मंजूरी दी गई है। कैबिनेट के इस फैसले से राज्य की राजनीति गर्मा गई है। वहीं राज्य में कुछ लोग काफी खुश हैं तो कुछ लोग में डर व्याप्त है। इसके साथ ही दो पूर्व मुख्यमंत्रियों ने 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। हालांकि शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि स्थानीय नीति और ओबीसी आरक्षण का दायरा बढ़ाने का प्रस्ताव अभी कैबिनेट से पारित किया गया है। विधानसभा के पटल पर भी रखा जाएगा और जो भी त्रुटियां होंगी उसे दूर भी किया जाएगा। लेकिन अब बीजेपी बेरोजगार हो गई है। मंत्री जगरनाथ महतो ने बीजेपी और आजसू पर निशाना साधते हुए कहा है कि बीजेपी को हमारी सरकार ने बेरोजगार बना दिया है। वहीं आज आजसू के विधायक को राज्य की जनता गाली दे रही है। बोकारो पहुंचे मंत्री ने कहा कि हमारी सरकार ने जनहित में कई महत्वपूर्ण कार्य किए हैं, इससे राज्य की जनता और कर्मचारी काफी खुश हैं। उन्होंने कहा कि पूर्व मुख्यमंत्री मधु कोड़ा से बातचीत कर समस्या का समाधान कर लेंगे, लेकिन केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा बोलने लायक नहीं बचे हैं। रांची एसएसपी ने सिल्ली थाना प्रभारी अजय कुमार को किया सस्पेंड। रांची एसएसपी किशोर कौशल ने अवैध कोयला कारोबार से साठगांठ रखने के आरोप में सिल्ली थाना प्रभारी अजय कुमार को सस्पेंड कर दिया।
दूसरी ओर सिल्ली थाना क्षेत्र के रामपुर लावादाग में अवैध रूप से चल रहे एक कोयला डिपो से सोमवार को दो ट्रैक्टर कोयला जब्त किया। जब्त कोयले को सिल्ली थाना परिसर में रखा गया है। जानकारी के मुताबिक रांची एसएसपी को गुप्त सूचना मिली कि सिल्ली क्षेत्र में अवैध रूप से कोयले का कारोबार चल रहा है। रांची एसएसपी के निर्देश पर गठित विशेष टीम ने क्षेत्र में छापेमारी कर कोयले से लदे ट्रैक्टर को जब्त किया। इस मामले की जांच का आदेश डीएसपी और इंस्पेक्टर को दिया गया है। वहीं अवैध कोयला कारोबार के आरोप में लावादाग निवासी भीष्म महतो समेत अन्य के खिलाफ मामला दर्ज कर जांच पड़ताल तेज कर दी गई है। रांची में इलाज के दौरान ब्रेन हैमरेज से आईआरबी जवान की हुई मौत। हजारीबाग जिला अंतर्गत चौपारण प्रखंड के शिंगरावा निवासी आईआरबी जवान विकास कुमार का इलाज के दौरान रांची के मेडिका अस्पताल में निधन हो गया। विकास आईआरबी कैंप खूंटी जिला में पदस्थापित था। पारिवारिक सूत्रों के अनुसार ड्यूटी के दौरान उसके सिर में अचानक असहनीय दर्द हुआ, इसके कारण वहीं गिर पड़ा। अफरा तफरी में आईआरबी के जवानों ने इलाज के लिए स्थानीय अस्पताल में भर्ती कराया, जहां से प्राथमिक उपचार के बाद विकास को बेहतर इलाज के लिए रांची के महावीर मेडिकल अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। लेवी नहीं मिलने से गढ़वा के चेटे गांव में जेजेएमपी ने मचाया उत्पात, काम बंद करने की दी चेतावनी। उग्रवादी संगठन जेजेएमपी ने मुख्यमंत्री ग्राम सेतु योजना के तहत गढ़वा जिला अंतर्गत चेटे गांव के हाठू नदी पर करीब पाँच करोड़ की लागत से बनाए जा रहे पुल निर्माण स्थल पर पहुंचकर उत्पात मचाया। इस दौरान उन्होंने निर्माण कार्य में लगी जेसीबी को क्षतिग्रस्त कर दिया। वहीं लेवी की मांग करते हुए मुंशी एवं मजदूरों को निर्माण कार्य बंद करने की चेतावनी दिया। इस दौरान नक्सलियों ने आधा दर्जन मोबाइल भी छीन लिया। घटना के संबंध में बताया गया है कि शनिवार की रात हथियारबंद जेजेएमपी का नौ सदस्यीय दस्ता रात के दो बजे निर्माण स्थल पर पहुंचा, लेकिन वहां किसी के नहीं रहने पर उग्रवादियों ने किराए के मकान में रह रहे मजदूर एवं मुंशी के पास पहुंचे। यहां पहुंचते ही उनकी पिटाई की, उनके आधा दर्जन मोबाइल भी छीन लिए गए। वहीं निर्माण कार्य में लगी जेसीबी और ट्रैक्टर का शीशा क्षतिग्रस्त कर दिया गया। लेवी नहीं देने पर निर्माण कार्य बंद करने की चेतावनी देकर चले गए। उग्रवादियों के जाते ही रातों रात मुंशी व मजदूर डेरा बंद कर भाग गए। इसके बाद से वहां निर्माण कार्य बंद हो गया है। झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन ने की हाई लेवल मीटिंग, सुखाड़ को लेकर पलायन पर ब्रेक लगाने के दिए ये निर्देश। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ग्रामीण विकास विभाग की छह प्रमुख योजनाओं की समीक्षा की। इस क्रम में उन्होंने मनरेगा, मनरेगा के तहत नियुक्ति प्रक्रिया, बिरसा हरित ग्राम योजना, वीर शहीद पोटोहो विकास योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण एवं बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर आवास योजनाओं की प्रगति की जानकारी ली और आवश्यक निर्देश दिए। मुख्यमंत्री ने कहा है कि कम बारिश की वजह से इस वर्ष सुखाड़ की स्थिति है, ऐसे में किसानों एवं मजदूरों का पलायन न हो, इसका विशेष ख्याल रखें। ज्यादा से ज्यादा रोजगार सृजित किया जाए और योजनाओं का क्रियान्वयन बड़े पैमाने पर हो। उन्होंने कहा कि योजनाओं की जियो मैपिंग भी कराई जाए। मुख्यमंत्री ने कहा कि योजनाओं का स्थल निरीक्षण भी किया जाएगा।
रांची में फिर बम मिला, आनन फानन में किया गया डिस्फ्यूज। राजधानी रांची में सुखदेव नगर इलाके के बाद सोमवार को पुंदाग ओपी इलाके में बम मिला है। बम मिलने से इलाके में सनसनी फैल गई है। बम की खबर से स्थानीय लोगों में दहशत है। बम मिलने की सूचना पर हटिया डीएसपी राजा कुमार मित्रा और पुंदाग ओपी प्रभारी दलबल के साथ मौके पर पहुंचे और एक दुकान में छापेमारी कर बम बरामद किया। सोमवार को पुंदाग ओपी इलाके के एक दुकान में पहुंचकर पुलिस ने छापेमारी की और बम बरामद किया। बम बरामद करने के बाद आनन फानन में उसे डिस्फ्यूज करवाया गया। बताया जा रहा है कि गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस ने यह सफलता पाई है। आपको बता दें कि पिछले सप्ताह सुखदेव नगर इलाके में पुलिस ने एक बम बरामद किया था। उसके साथ ही एक पिस्टल और कई गोलियां भी बरामद की गई थी। उस समय भी सुखदेव नगर इलाके से बरामद बम को डिफ्यूज करा गया था, जिसके बाद सुखदेव नगर इलाके से रांची पुलिस की टीम ने छापेमारी की। इस छापेमारी के दौरान पांच अपराधियों को गिरफ्तार किया गया था। गिरफ्तार अपराधियों के पास से पुलिस ने हथियार भी बरामद किए थे। बड़ी सफलता, पुलिस ने आठ अपराधियों को किया अरेस्ट, पिस्टल, मोबाइल और शराब बरामद। बड़ी खबर जमशेदपुर से, जहां सिद्धगोड़ा थाना की पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर आठ अपराधी को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार अपराधी के पास से पिस्टल, मोबाइल और शराब जब्त किए गए हैं। बताया जा रहा है कि सभी अपराधी हुक्का बार रेस्टोरेंट में बैठकर शराब का सेवन कर रहे थे, तभी एक अपराधी पिस्टल निकालकर लहराने लगा। वहीं इसकी सूचना किसी ने पुलिस को दे दी। उसके बाद मौके पर पुलिस पहुंचकर सभी अपराधियों को पकड़ लिया है। उधर गिरफ्तार अपराधी से पूछताछ के बाद सभी को जेल भेज दिया गया है। बताया जा रहा है कि गिरफ्तार अपराधी सभी पेशेवर अपराधी हैं और इससे पहले भी जेल जा चुके हैं। भारत जोड़ो यात्रा की सफलता के लिए झारखंड कांग्रेस ने पांचों प्रमंडलों में नियुक्त किए प्रभारी। झारखंड में भारत जोड़ो यात्रा के सफल आयोजन और इस यात्रा के उद्देश्य को अंतिम व्यक्ति तक पहुंचाने के लिए झारखंड प्रदेश कांग्रेस ने कंट्रोल रूम कमेटी का गठन किया है। कमेटी ने पांचों प्रमंडलों के लिए अलग अलग जो है नियुक्तियां की गई है, जिसके प्रभारी भी अलग अलग होंगे। राजधानी के पार्टी मुख्यालय में सोमवार को हुए प्रदेश स्तरीय कंट्रोल रूम कमेटी की बैठक संयोजक केशव महतो कमलेश की अध्यक्षता में हुई। बैठक में प्रदेश के सभी विधानसभा क्षेत्र में प्रखंड, पंचायत, बूथ स्तर पर भारत जोड़ो यात्रा आयोजित कर अंतिम व्यक्ति तक पहुंचने का निर्णय लिया गया है। कार्यक्रम की सफलता के लिए प्रमंडलवार कार्यकर्ताओं को जिम्मेदारी सौंपी गई है। पलामू प्रमंडल के प्रभारी डॉक्टर एम तौशीफ बने हैं। उत्तरी छोटा नागपुर के प्रभारी विनय सिन्हा दीपू को, दक्षिणी छोटा नागपुर प्रभारी सतीश पौल मुंजनी को, कोल्हान प्रमंडल के प्रभारी आभार सिन्हा, संताल परगना के प्रभारी राकेश किरण महतो को बनाया गया है। माओवादी कारू यादव को हजारीबाग की पुलिस ने ट्रांजिट रिमांड पर लिया। पंद्रह लाख का इनामी भाकपा माओवादी कारू यादव को हजारीबाग की पुलिस ने महाराष्ट्र के पालघर कोर्ट से ट्रांजिट रिमांड पर लिया है। बता दें कि एटीएस की टीम ने इनामी माओवादी कारू यादव को महाराष्ट्र के पालघर जिला अंतर्गत नाला सोपारा क्षेत्र के एक मॉल से गिरफ्तार किया है। कारू यादव पर हत्या, रंगदारी, लेवी और आर्म्स एक्ट के चौबीस मामले झारखंड के विभिन्न जिलों के थानों में दर्ज हैं।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल news Jharkhand चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।